तीन नए कृषि कानूनों के खिलाफ देश भर में किसान आंदोलनरत हैं। आज अठारहवां दिन है जब किसान ठंड में भी जो है सड़क पर हैं और इन तीनों कृषि कानूनों के विरोध में किसानों का आज उपवास है। हमारे साथ पूर्व केंद्रीय मंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सुबोधकांत सहाय जी हैं, उनसे बातचीत करेंगे। सर, किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं, ये जो तीन नए कृषि कानून हैं, कांग्रेस भी इसका विरोध कर रही है।
विरोध इसलिए कर रही है कि मूलतः आपको याद दिलाना चाहते हैं कि यह देश पीएल 48 करके अमेरिकन सड़ा हुआ गेहूं पे जिंदा रहा है। एक वो वो एक वक्त था। इंदिरा गांधी ने हरित क्रांति लाया और किसानों के मन में एक नया उत्साह उमंग हुआ। और आज ये जब कोविड के दौर में पूरा देश और दुनिया बंद था तो हम अपने लोगों को भोजन देने में सफल इसलिए रहे कि यही किसानों ने हमारा अनाज का भंडार भर के रखा। तो हम यात्रा जहां से शुरू किए हैं और जहां पहुंचे हैं, आज हम पच्चीस सौ रुपये का एमएसपी दे रहे हैं छत्तीसगढ़ में। इस राज्य में कुछ मिल रहा है, उस राज्य में कुछ मिल रहा है, लेकिन जहां से मूलतः हंड्रेड परसेंट वहां के लोग चाहे किसी सोशल स्टाटा का हो, लेकिन वो किसानी करते हैं, वो हरियाणा, पंजाब, ये जो ईस्टर्न यूपी का ये जो इलाका है वो है। हमारे यहाँ करते हैं, लेकिन हम लोग उतने ऑर्गेनाइज किसान नहीं नहीं है जो इधर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, jharkhand, बिहार। तो जो लोग ऑर्गेनाइज है वो उसकी कीमत समझता है, वो उसमें क्या कमी है और क्या घट आ, घट जो ये कानून बन रहा है इससे क्या नुकसान होगा, उनको बहुत साफ समझ में आ रहा है। किस, किसान जो है इतना करो या मरो के स्थिति में आके आज उन्नीसवां दिन तक डटा हुआ है, तो कुछ तो बात होगा उनकी बात में। हम विरोध कर रहे हैं क्योंकि सरकार के नियत और नीति दोनों ही पिछले सात वर्षों में जितने हुए हैं वो सब गलत हुए हैं और एंटी पीपल हुए हैं, ये एंटी फार्मर हुए। आपको याद होगा कि नरेंद्र मोदी की सरकार निश्चित तौर पे किसान विरोधी है। जिस कानून को हमने as a cabinet minister Manmohan Singh के सरकार में हमने लाया था, भूमि अधिग्रहण बिल, तो वो भूमि अधिग्रहण बिल के नाम था उसका rehabilitation and land acquisition bill, पहले रिहेबिलिटेशन और ये। तो ये एक आपको मैं कहना चाहता हूँ, आते के साल नरेंद्र मोदी ने उसको जो है नॉन वॉइड कर दिया था, उसको बदलने का दिया था। चार बार या पांच बार ऑर्डिनेंस से उसको किया, बाद में पूरे देश के किसान जब खड़ा हो गए तो उनको वापस लेना। तो इसलिए ये इनका नियत क्या है और इनकी कैसी कानून और नीति क्या है वो बहुत साफ है।
सर, आपसे बातचीत करने के पीछे का मकसद भी यही था। आपने जिक्र भी किया कि मैं मनमोहन सिंह जी की सरकार में आप लोगों ने क्या किया है। एक्चुअली बीजेपी के जो केंद्रीय मंत्री हैं वो ये दावा कर रहे हैं और एक वीडियो भी वायरल है कपिल सिब्बल जी का, जो कि दिसंबर 2012, 4 दिसंबर का एक संसद के भीतर का उनका स्पीच है, जिसमें वो मंडी सिस्टम को ख़त्म करने की बात कर रहे हैं। बीजेपी अब इन चीज़ों को आधार बना करके एक बोल रही है।
कांग्रेस का, कांग्रेस का मूलभूत जो है इंडिविजुअल राय किसकी क्या है, लेकिन जब कांग्रेस का पॉलिसी है हम उस पॉलिसी पे बात करेंगे। और आज उस पॉलिसी ये है कि इसके नियत और नीति, आपको पता है कि, अ, यहाँ पूरे दुनिया में सबसे बड़ा वर्ल्ड मार्ट रियल ये अपने आप में रिटेल शॉप माना जाता है। और उसके बाद जो हिंदुस्तान में हमने अपने वक्त में क्यों नहीं हमने फिफ्टी पर, फिफ्टी वन परसेंट और हंड्रेड परसेंट किया था, बहुत हंगामा किया था, तो हमने एक ब्रांड ओरिएंटेड हमने अलाउ किया था। अब इन्होंने हंड्रेड परसेंट कर दिया फॉरेन इन्वेस्टमेंट। तो एक तरफ फॉरेन इन्वेस्टमेंट और दूसरी तरफ मुकेश अंबानी ने देश के सारे रिटेल और शॉप जो थे उसको एक्वायर कर लिया, किशोर बियानी का कर लिया, उसका कर लिया, जितना बिरला टिरला, मतलब पूरे रिटेल को ये वर्ल्ड मार्ट के टक्कर में। आपको इसका भी अंदाजा होना चाहिए कि रिटेल शॉप से सेवेंटी एटी परसेंट जो बिजनेस होता है वो एग्री बिजनेस होता है। शर्ट पैंट तो एक खरीदते हैं, पूरा ट्रॉली भर के खाने का सामान आप लेके आते हैं। तो किसान चाहिए, खेत चाहिए, ये पूंजीपतियों को चाहिए ना, जो अपने मन के लायक पैदा कराएं और अपने मन के लायक उनको। पूरी दुनिया जानता है कि वर्ल्ड मार्ट के साथ जिन किसानों का समझौता हुआ वो किसान सब जो हैं वो आज मरने के कगार पर पहुंच जाते हैं। तो यही हाल है, यहाँ से कोई बदलेगा थोड़ी, वही रहेगा यहाँ हालत। तो ऐसी स्थिति में मैं समझता हूँ कि इनकी नीयत जो चार, भाई हम जीडीपी में तेईस माइनस जा रहे हैं, यहाँ गरीबी जो है वो दिन ब दिन बढ़ते जा रही है, और दस जो मोदी के पार्टनर हैं वो दुनिया के अमीर होते जा रहे हैं। ये कौन टेक्नोलॉजी है? ये कौन टेक्नोलॉजी?
सर, ये जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की एक तरीके से जो आपने बात की कि पूंजीपति जो है खेत लेना चाहते हैं किसानों का, तो सरकार तो ये बोल रही है कि जबरन तो किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग फार्मिंग होगा नहीं, किसानों की सहमति के बाद होगा।
ये लॉ बना रहा है ना, सरकार क्या बोल रही है, लॉ बनता है कानूनन, और एपीएमसी एक्ट जो है उसको पूरी तरह अबॉलिश करके नया सेंट्रल कानून बनाया है इन्होंने। एपीएमसी एक्ट स्टेट एक्ट है। तो किसको समझा रहे हैं? देखिए, मोदी और उनके ये भोंपू, जितने जो है मंत्री फंत्री भोंपू, इनके दुर्भाग्य है कि इतने बड़े देश में किसानों के जो हमारा एग्रेरियन इकोनॉमी कहा जाता है ना ये देश का, तो ये एग्रेरियन इकोनॉमी को ही अब इंडस्ट्री खत्म हो गया, हमारा रियल एस्टेट खत्म हो गया, अब ये यही एक इकोनॉमी बचा है एग्रीकल्चर का, जिसको ये खत्म करना चाहता है। और उसके बाद त्राहिमाम रहेगा, ये रिलीफ बांटेंगे, देवता कहे जाएंगे और पूरी तरह देश को तानाशाही में परिवर्तित कर लेंगे।
सर, एक चीज़ जो मोदी जी के केंद्र में आने के बाद से जो देखा जा रहा है कि लगातार अगर किसी भी तरीके का आंदोलन, जो जन आंदोलन, जो कि लोग खुद से जो सड़कों पे आते हैं, उनको डाइवर्ट करने की कोशिश की जा रही है। अभी इन लोगों को खालिस्तानी और कल तो माओवादी तक बता दिया गया है।
अभी आप देख नहीं, मैं देख, देखा नहीं, ये उनके यहाँ चार को पोस्टर लगवाया गया, एगो नया पैरेलल जो है किसान सभा बनाया जा रहा है। आज उनके छोट भैये लोग जो हैं, ये टुकड़े टुकड़े गैंग, एक से एक नाम, अर्बन नक्सलाइट, एक आज तक ये इतने लंबे राजनीतिक जीवन में ये शब्द हम लोग नहीं सुनते थे। तो ये सब चीजें जब इस आंदोलन को बदनाम करके, क्योंकि ये मोदी विरोधी आंदोलन है, उसके नीति विरोधी आंदोलन है, तो वैसे हालत में देश के लोगों को एक नया स्लोगन ये सब देने का काम, इसीलिए मैंने कहा कि ये भोंपू है इनके। और ये देश का मीडिया क्या है इसे? मीडिया जो है हम समझते हैं चौथा स्तंभ का कहाँ से स्तंभ उखाड़ के फेंक दिया गया, अब तो कुछ बचा ही नहीं स्तंभ में। में तो जो डेमोक्रेसी के इंस्टीट्यूशन थे सब खत्म हो रहे हैं, लेकिन ये सब हमारे इकोनॉमी के स्तंभ एक लास्ट कृषि बचे हुए थे, इसको आज उसी पे हमला है। देखिए, जब तक आप स्वस्थ रहिएगा, सुखी रहिएगा, तब आप अपने अधिकार की बात सोचिएगा। जब आप परेशान रहिएगा, कर्फ्यू जब लगता है किसी शहर में तो कोई आलू का दाम पूछता है, भैया जे भाव मिल रहा है ले और जान बचाओ।
एक डिस्कवरी पे प्रोग्राम देख रहे थे सर बहुत पहले, उसमें सोमालिया का दिखा रहा था, बोला गया कि सोमालिया में जिंदा रहना ही एकमात्र काम है।
सही बात है, सोमालिया जितने इस तरह के बहुत सारे अफ्रीकन कंट्री है जिसको अगर यूनाइटेड नेशन का एड और ये सब चीज़ नहीं उसको मिले तो सिर्फ जिंदा, यू आर राइट कि जिंदा रहना ही, हम उसी स्टेज में जा रहे हैं। आज देख रहे हैं मंदिर से लोगों ने आ, मुकुट और देवी माँ का आँख अगर सोना का लगा है तो निकाल ले रहे हैं। तो ये तो आँख आज न कल हम सब लोग उस दायरे में आएंगे कि मरता क्या नहीं करता, जो सामने बैठाएगा मार के। तो we are going completely like a civil war में कन्वर्ट होने जा रहे हैं।
सर, चूँकि हम लोग किसानों पे बातचीत कर रहे हैं और आपने एक जिक्र किया कि छत्तीसगढ़ में जो है आप लोग एम एस पी पच्चीस सौ रुपया दे रहे हैं। जब jharkhand में विधानसभा का चुनाव चल रहा था, राहुल गांधी जी सभा कर रहे थे और अपने सभाओं में छत्तीसगढ़ और राजस्थान का जिक्र कर रहे थे, और जिक्र इसलिए था कि वहाँ पे किसानों को वो कांग्रेस की सरकार बहुत बेनिफिट्स दे रही है। यहाँ पे एक वायदा था कि किसानों का कर्ज माफ़ी किया जाएगा, लेकिन सर एक साल
देखिए, कर्ज माफ हम, देखिए आप, आपको मैं बताऊं, जब सरकार यहाँ बनी, आज दिसंबर महीने में बनी, जनवरी फरवरी से कोरोना एंड कोविड, सरकार ने सारी योजनाओं के पैसे रोक दिए, केंद्र सरकार ने, इनका खजाना खाली था।
जी।
बट आज अब ये स्थिति आज हुई है कि मुख्यमंत्री हर विषय को रिव्यू कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि ये जो वादा है हमारा, जो कमिटमेंट है, वो पूरा होगा।
सर एक चीज़ और इसमें हम पूछना चाहेंगे, मैं एक्चुअली मैं जो यहाँ पे प्रभारी हैं आरपीएन सिंह जी, वो जब बयान दिए, फरवरी का एक बयान था कि पचास हज़ार रुपये तक का जिनकी, जिनके ऊपर ऋण है उनका सबसे पहले माफ़ी होगा। फिर से एक बार बयान आया दुमका और बेरमो के उपचुनाव से पहले कि पच्चीस हज़ार रुपये तक के जिनके ऊपर जो ऋण होगा उनकी माफ़ी होगी किसानों का, और अब फिर से पचास हज़ार।
ये आरपीएन का आर आरपीएन का बयान क्या है हम नहीं जानते हैं, लेकिन जो इस इस राज्य का पॉलिटिकल हमारा कमिटमेंट है वो पूरा होगा।
जी।
मैं आरपीएन वगैरह के बयान को नहीं जाता हूँ, वो हाकिम लोग हैं।
सर, एक चीज़ ये और ये है कि jharkhand कांग्रेस के भीतर जो है काफ़ी एक दूसरे पे ही बयानबाजी होते रह रहा है। इवन मंत्री के कामकाज पे कार्यकारी अध्यक्ष हैं इरफान अंसारी, वो भी सवाल करते रहते हैं और भी कई ऐसे लोग हैं। तो इस तरीके से जो पार्टी के भीतर हो रहा है उस पर आप लोग
पार्टी के भीतर कांग्रेस पार्टी में काफ़ी तरह की गड़बड़ी है, इसमें कहीं दो राय नहीं है। लेकिन कांग्रेस पार्टी एक ऐतिहासिक परिवेश में है। कांग्रेस पार्टी की जिम्मेवारी बहुत बड़ी है कि देश में जो जनतांत्रिक लड़ाई लड़ने वाला फोर्स है उसको इकट्ठा रखे और एक सशक्त विकल्प मोदी का दे। हमारा लीडरशिप ट्रांजैक्शन पीरियड में है दिल्ली में। देखिए, होप करते हैं कि कोई अगर अस्थायित्व का कोई स्वरूप बनता है तो जो नीचे के भी कार्यकलाप हैं, यहाँ ये कोलिशन गवर्नमेंट है यहाँ, तो कोलिशन गवर्नमेंट में बराबर की हिस्सेदारी होनी चाहिए। और हम अगर 18 विधायक हैं तो हमारे विधायकों का जो बेच, उन, वो बेचारा बन के तो नहीं राजनीति करेंगे। उनके क्षेत्र का काम, उनसे जुड़ा हुआ काम, पार्टी के जो लोग हैं उनकी अपेक्षा है। अगर वो सब काम नहीं हो रहा है तो ये कभी-कभी फ्रस्ट्रेशन झलकता है।
सर, एक साल पूरा होने को है सरकार का, मात्र मात्र अब तेरह या चौदह दिन बचे हैं जब सरकार एक साल अपना पूरे ए, पूरा कर लेगी। किस तरीके से आप देख रहे हैं कामकाज?
मैं समझता हूँ कि हकीकत है कि एक साल इनका अपना प्राथमिकता जो था स्वास्थ्य और हेल्थ वाला, कोरोना वाला, उसी में गुजर गया, पूरा देश गुजर गया। तो jharkhand with all thank God कि यहाँ उतनी संख्या में लोग प्रभावित नहीं हुए जितना दूसरे राज्यों में हुए। मैं समझता हूँ कि अगला चार साल hemant soren के लिए चुनौती है। चार साल में अपनी जो घोषणा पत्र है और कांग्रेस का जो घोषणा पत्र है, इसका मिला के साझा कार्यक्रम तत्कालिक बनाएं और उसको इम्प्लीमेंट करना शुरू करें और करेंगे।
एक आखिरी सवाल सर बिहार से, चूँकि आप बिहार विधानसभा में भी आप चुनाव प्रचार में लगे हुए थे, कहाँ पे क्या चूक हो गई सर? क्योंकि एक सवाल ये उठ रहा है कि कांग्रेस को ज़्यादा सीटें दे दी गई और कांग्रेस के पास खुद का कैंडिडेट उस मुकाबले नहीं थे जो जीत सके।
नहीं, देखिए, दो चीज़ था। हम लोगों के सिटिंग एमएलए ज़्यादातर सीमांचल के इलाके में थे, किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार, अररिया, ये मधेपुरा तक ही सब। इस इलाके में जो बीजेपी का सेकंड थर्ड कोलिशन था, वो लोग लड़, लड़ रहे थे चुनाव। इन लोगों ने इस इलाके में हम लोगों को तहस नहस किया सबसे ज़्यादा, और कांग्रेस सबसे ज़्यादा सीट इसी इलाके में लड़ रही थी।
जो हमारा बेस था उसको लेके हम लड़ रहे थे। तो इसलिए हम कम से कम 10-15 सीट इस इलाके में लूज किए, हम लूज किए, कांग्रेस पार्टी। अगर हम लूज नहीं किए होते तो आज कम से कम हम अपने आप सरकार उतने से ही बन जाती। दूसरा सबसे बड़ी घटना हुई कि चार बजे के बाद काउंटिंग रोक दिया गया और मुख्यमंत्री कार्यालय से एक एक विधानसभा का मॉनिटरिंग होने लगा। नौ वोट से, सत्रह वोट से, बयालीस वोट से, बिलो हंड्रेड, हम लोग कम से कम बीसों सीट ऐसा था जिसको लिए हम लोग कहते रहे कि आप रिकाउंटिंग करो, दोबारा काउंटिंग करो। वहाँ के जिला प्रशासन ने सर्टिफिकेट भाजपा को पकड़ा दिया और हो गया कि आप कोर्ट में जाके बात कीजिए, गिनती बन गई। आज भी हम 116 हैं, 122 पे सरकार बनती है, अगर छह को हमारा बढ़ जाता है तो इनकी सरकार चली जाए। मोदी के लिए बिहार जीतना बहुत जरूरी था, क्योंकि सात बरस के जो विफलता थे इनके इनके चेहरे पे चिपक जाता, तो इसलिए एन केन प्राकेन करके इनको ये सरकार बना लिया। अब देखते ही नहीं चारों तरफ देश भर में ढिंढोरा पीट रहा है जैसे पता नहीं क्या जीत के आया है। तो ये एक्सपर्ट है। भाजपा दुनिया की अकेली सरकार है जो आठ नौ सरकार चुनी हुई कांग्रेस की सरकार को खरीद के, एमएलए खरीद के, तोड़ के अपने में मिला लिया, उकारा मेरा ये विस्तारवादी कार्यक्रम चल रहा है। तो इसलिए मैं समझता हूं कि भाजपा जो बेईमानी का असली चेहरा बिहार में दिखाया है, एक तो नीतीश कुमार की औकात खत्म कर दिया, कहा कभी वो विपक्ष के प्रधानमंत्री के उम्मीदवार थे, आज एक चौथाई के मुख्यमंत्री हैं। ये भी बंगाल उंगाल तक के लिए है, बंगाल के बाद
अब तो जीतन राम मांझी भी अल्टीमेटम देने लगे।
दे दिए ना, तो आप तो ये बंगाल के बाद जो है ये सब देखिए खेल होगा अपना। अब रहा सवाल, सबसे बड़ी चुनौती है हम लोगों के लिए कि बंगाल में वो बंगाल जो कहिए टाइग्रेस ममता बनर्जी है, उस स्टेट को हम लोगों को इन बेईमानों के हाथ से बचाना चाहिए, क्योंकि एन केन प्राकेन वहां भी लगा हुआ है। इनको तरीका पता है, जैसे आपने कहा किसान आंदोलन को बदनाम करने के लिए, इसलिए अपने रैली पे अपने ढेले चला करके और उसके बाद पाए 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 पूरे देश में करता है। तो this is what they are.
क्या बंगाल में कुछ साथ में आ सकते हैं क्या आप?
बंगाल में हमको लगता है कांग्रेस पार्टी को और विपक्षी को एक सोचना चाहिए कि सब मिल के कैसे चुनाव लड़ें, और हम वहाँ लड़ेंगे अपने तरीके से। मैं वहाँ बंगाल में हिंदी भाषा भाषियों के बीच में काम करने जा रहा हूँ। Thank you.
हम लोगों से बातचीत करने के लिए सर शुक्रिया। आप सुन रहे थे सुबोधकांत सहाय जी को।
Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.